इस वीडियो में हम आपको विभिन्न मांसपेशियों के समूहों के बारे में बतलाएँगे। एक मानव शरीर में 600 से अधिक मांसपेशियाँ हैं जो विभिन्न श्रेणियों में आती हैं। आपको आसानी से समझाने के लिए हम इन मांसपेशियों को सात समूहों में बतलाएँगे। हाथ, छाती, पैर का ऊपरी भाग, पिंडली, कंधे, पीठ, पेट या उदर। अब हम इन मांसपेशी समूहों में से प्रत्येक पर करीब से नज़र डालते हैं। आपकी बाहों में चार मुख्य मांसपेशियाँ होती हैं, ब्राचियालिस, बाइसेप्स ब्राची, ट्राइसेप्स ब्राची और फोरआर्म्स। आपकी बाइसेप्स ब्राची और ब्राचियालिस मांसपेशियाँ आपके हाथ को लचीला बनाती हैं। ट्राइसेप्स ब्राची आप, आपके हाथ को लचीला बनाने के बजाय आपकी बाहों को फैलाने के लिए उपयोग में आती हैं। यह बाइसेप्स का सटीक विपरीत काम करती हैं। ट्राइसेप्स की मांसपेशी बाइसेप्स की तुलना में बहुत बड़ी है। भले ही ज़्यादातर लोगों को यह लगता है कि आपकी बाइसेप्स आपकी बाहों की सबसे बड़ी मांसपेशी है। अंत में आपकी भुजाओं का अंतिम प्रमुख मांसपेशी आपके अग्रभाग होते हैं, जिनमें एक्सटेंसर्स और फ्लेक्सर्स नामक कई अलग-अलग छोटी-छोटी मांसपेशियाँ होती हैं। अगला समूह छाती की मांसपेशियाँ हैं। इनमें दो प्रमुख मांसपेशियाँ होती हैं, पेक्टोरेलिस मेजर और पेक्टोरेलिस माइनर। आपकी छाती की मांसपेशियों का मुख्य काम आपके ऊपरी भुजाओं को आपके शरीर के आड़ा लाना है। इन मांसपेशियों को तीन भागों में विभाजित किया जाता है। क्लेविकुलर बंडल, जो छाती का ऊपरी भाग भी कहलाता है, स्टर्नल बंडल, जो मध्य छाती, और कोस्टल बंडल, जो छाती का निचला भाग कहलाता है। आपके पैरों में कई बड़ी और छोटी मांसपेशियाँ होती हैं। इनमें से मुख्य हैं क्वाड्रिसेप्स, हैमस्ट्रिंग, ग्लूटस और पिंडली। हालाँकि पिंडली भी टांगों का हिस्सा होते हैं, पर हम वर्कआउट को ध्यान में रखते हुए उन्हें एक अलग मांसपेशी समूह के रूप में दिखलाएँगे। क्वाड चार मांसपेशियों से बने होते हैं और उनका मुख्य काम कूल्हों को मोड़ना और घुटनों को विस्तारित करना है। हैमस्ट्रिंग तीन मांसपेशियों के बने होते हैं और उनका मुख्य कार्य घुटनों को मोड़ना और कूल्हों को विस्तारित करना है, जो क्वाड के कार्य के ठीक विपरीत है।
अंत में ग्लूटस तीन मांसपेशियों से बने होते हैं, जिनका मुख्य काम बल उत्पन्न करते हुए शरीर के विभिन्न चाल एवं दैनिक गतिविधियों के दौरान शरीर को स्थिर करना होता है। पिंडलियाँ शरीर के निचले हिस्से की मांसपेशियों को पूरा करते हुए दो अलग-अलग मुख्य मांसपेशियाँ बनाती है, गैस्ट्रोकेनियस और सोलेस। उनका मुख्य काम टखने को मोड़ना और घुटने को मोड़ने में मदद करना है। इन मांसपेशियों को ऊपरी पैरों की तुलना में अलग अभ्यास की आवश्यकता होती है और यही कारण है कि हमने उन्हें दो अलग-अलग श्रेणियों में रखा है। हमारी मांसपेशी समूह का अगला हिस्सा कंधे हैं। पूरे कंधे की मांसपेशियों का निर्माण करने वाली तीन मांसपेशियाँ हैं, कंधे का पीछे का हिस्सा, कंधे का सामने का हिस्सा और पूर्वकाल डेल्टा या कंधे के सामने और कंधे का मध्य भाग। कंधे की मांसपेशियों का मुख्य काम पास की मांसपेशी समूह को स्थिर रखना है, जैसे कि लेट्स, बाइसेप्स और पैक्स। साथ ही हाथों को घुमाना भी इसका एक काम है। पीठ की मांसपेशियाँ छाती और पैरों के ऊपरी हिस्सों के साथ कसरत करने के लिए सबसे बड़े मांसपेशी के समूह में से एक है। यह चार मुख्य मांसपेशियों से युक्त होते हैं, लैटिसिमस डार्सी, ट्रेपोजियस, रोडोमिड्स और इरेक्टर स्पिना। ये सभी मांसपेशियाँ एक इकाई के रूप में कार्य करती हैं और हाथों को शरीर के ऊपरी भाग से जोड़ने के लिए जिम्मेदार होती हैं। ये रीढ़ को भी सीधा रखने के लिए एवं कंधे के ब्लेड को रीढ़ से जोड़कर स्थिर करती हैं। इसके बाद एब्स हैं, जिनमें मुख्य रूप से पाँच मांसपेशियाँ शामिल हैं, रेक्टस एब्डोमिनस, ट्रांसवर्सस एब्डोमिनस, आंतरिक ऑब्लिक मांसपेशी, बाहरी ऑब्लिक मांसपेशी और एपोन्यूरोसिस। एब्स का मुख्य कार्य ट्रंक का समर्थन करने के साथ हमारे अंगों को अपनी जगह में रखना, शरीर को स्थिर और संतुलित रखना और रीढ़ की रक्षा करना है। इन मांसपेशियों को कोर यानी मूल भी कहा जाता है। जिम उपकरणों के बारे में समझने के लिए अगला वीडियो देखें।